अस्सलाम वालेकुम my beautiful YouTube family. आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ lahsa बनाने की recipe. ये एक मिडल ईस्टर्न recipe है और इसका मेन इंग्रेडिएंट है अंडे। तो बहुत यम्मी और recipe है ये, तो आप इसे एक दफ़ा ज़रूर से ट्राई करें और बहुत कम टाइम में बन के तैयार हो जाती है। आप इसे ब्रेकफास्ट में सुबह में इंजॉय कर सकते हो, ब्रेड के साथ, पाव के साथ या फिर आप पराठे के साथ में भी इंजॉय कर सकते हो। तो आइए बनाना शुरू करते हैं और हम देख लेते हैं हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले फ्लेम को ऑन कर लेंगे और मुझे चाहिए होगा सॉस पैन। अब मैंने सॉस पैन में लिया है घी। आप चाहें तो इसे बटर में या फिर ऑयल वगैरह में बनाना चाहते हो तो उसमें भी आप बना के रेडी कर सकते हो। तो टू टेबल स्पून मैंने इसमें घी लिया है। घी हमारा अच्छे से गर्म हो जाए फिर हम इसमें ऐड कर देंगे चॉप की हुई प्याज। तो प्याज को मैंने चॉप किया है, आप चाहें तो लॉन्ग शेप में प्याज को कट करके भी ऐड कर सकते हो। और फ्लेम को हाई करके प्याज को अब हमें जब तक फ्राई करना है, जब तक हमारी प्याज ये हल्की सी पिंकिश कलर की नहीं हो जाती है या फिर ये हल्की सी ब्राउन नहीं हो जाती है। तो मैंने ये मीडियम साइज़ के एक प्याज लिए और हम दो अंडे का ये lahsa बना रहे हैं तो दो अंडों के लिए ये काफ़ी प्याज है, इससे ज़्यादा हम यूज़ नहीं करेंगे। अगर आप ज़्यादा अंडे का बना रहे हो तो फिर आप इसमें डबल क्वांटिटी में प्याज ले सकते हो। तो प्याज हमारी हल्की सी ब्राउन कलर की हो गई और हल्की सॉफ्ट भी हो गई है हमारी ये प्याज। तो अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं टमाटर। एक बड़े साइज़ का मैंने ये टमाटर लिया जिसको हमने रफली चॉप किया है टमाटर को भी। तो टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भी हल्का सा हमें सॉफ्ट करना है। अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं नमक। इस पॉइंट पर अगर आप इसमें नमक ऐड कर देते हो तो इससे क्या होता है, हमारा ये टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। तो मैंने वन टीस्पून इसमें नमक ऐड किया है। तो टमाटर भी हमारा सॉफ्ट हो गया, प्याज वगैरह भी हमारी इसमें सॉफ्ट हो गई। अब इसमें हम डालने वाले हैं पाउडर मसाले। तो पाउडर मसालों में हम इसमें ऐड कर देंगे काली मिरी का पाउडर वन टीस्पून और वन टीस्पून हम इसमें ऐड कर देंगे धनिए का पाउडर, वन टीस्पून हम इसमें ऐड कर देंगे कश्मीरी रेड चिली का पाउडर और दो मैंने इसमें हरी मिर्ची लिए, बारीक चॉप की हरी मिर्ची, तो ये मिर्ची भी ऐड कर देंगे। हरी मिर्ची के बाद अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं टोमेटो केचप। तो तकरीबन तीन टेबल स्पून मैंने इसमें केचप भी ऐड किया है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से हमने इसमें पाउडर मसाले, हरी मिर्ची वगैरह भी इसमें शामिल कर दिए। अच्छे से हम मिक्स कर देंगे सारे इंग्रेडिएंट को और इस पॉइंट पे अभी हम फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और इसमें अभी हम पानी वगैरह शामिल नहीं करेंगे। बिना पानी के बहुत अच्छे से हमें भूनना है सारे इंग्रेडिएंट को, क्योंकि इसमें हमने टमाटर वगैरह ऐड किए तो टमाटर भी अपना पानी छोड़ता है, तो इसमें पानी डालने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से हमारे सारे इंग्रेडिएंट बहुत अच्छे से कुक हो गए, किसी भी तरीके की स्मेल वगैरह नहीं आ रही इसमें। तो अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं अंडे।
तो मैंने इसमें सिर्फ दो अंडों का यूज़ किया है और अंडे डालने के बाद इस तरह से हम फैला देंगे, सारे इंग्रेडिएंट में बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अंडा डालने के बाद सारे इंग्रेडिएंट को इस तरह से अच्छे से फैला देंगे, क्योंकि हम इसमें एक इंग्रेडिएंट और भी ऐड करने वाले हैं जिससे इसका टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं चीज़ क्रीम। मैंने इसमें चीज़ क्रीम का यूज़ किया है, अगर आप चाहें तो फ्रेश क्रीम का आप इसमें यूज़ कर सकते हो या फिर आप इसमें नॉर्मल चीज़ का भी आप इसमें यूज़ कर सकते हो। टू टेबल स्पून हमने इसमें ऐड किए चीज़ क्रीम और इस तरह से हमारी ये recipe बनके तैयार हो जाती है। अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं फ्लेवर के लिए थोड़ा सा हरा धनिया, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो आप इसमें ऊपर से है थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर दें। तो इस तरह से हमारी recipe बनके तैयार हो गई। आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है और recipe पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। फैमिली फ्रेंड के साथ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताएं आपकी recipe कैसी बनी। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।